दोस्तों, आज मेरे पास है मोटोरोला का Edge 40 Neo. ये फोन अभी सबसे ज्यादा डिमांड में है। इवन ऐसी हालत है कि मोस्ट ऑफ the time ये आउट ऑफ स्टॉक रहता है। वैसे मुझे भी ये फोन काफी इंटरेस्टिंग लगा तो मैंने इसको 30 दिन तक यूज किया है। तो आज इसके साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगा और बताऊंगा इसमें आपको 23,000 लगाने चाहिए कि नहीं। शुरुआत करते हैं इसके सबसे बड़े फीचर से। तो इसमें IP68 rating मिलती है। It means ये पानी में 1.5 मीटर तक गिर जाए फिर भी 30 मिनट तक खराब नहीं होगा। इसके कॉम्पिटिशन वाले किसी फोन में IP68 rating नहीं मिल रही है, तो ये एक बड़ा एडवांटेज है। बाकी मैं तो यही कहूंगा पानी से दूर ही रखना, क्योंकि कोई भी ब्रांड वाटर डैमेज की वारंटी नहीं देता है। इसके अलावा फोन की सबसे अच्छी बात है ये पकड़ने में बहुत ही कंफर्टेबल है। इसमें ये जो पीछे वीगन लेदर डिजाइन दी गई है, इसकी वजह से हाथ में ग्रिप अच्छी बनती है और पॉकेट में भी ज्यादा भारी नहीं लगता है। हैंडी होने के साथ साथ लुक्स में भी प्रीमियम फील होता है। बैक साइड में लेदर जैसी डिजाइन होने के कारण दिखने में बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है। और बॉक्स में charger, USB cable, back cover सब मिलता है। खासतौर पे बैक कवर की क्वालिटी काफी अच्छी है और इसका कलर फोन से मैच करता है। एंड इसमें सामने की तरफ फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है, जो फास्टेस्ट तो नहीं है बट अच्छा काम करता है। अब डिस्प्ले की तरफ बढ़ते हैं तो इसमें 6.55 इंच की फुल HD plus POLED display मिलती है। POLED display की खास बात यह है कि इसकी मैन्युफैक्चरिंग में प्लास्टिक ज्यादा यूज होता है, तो ये ज्यादा स्ट्रॉन्ग रहती है। और इसमें 10 बिट कलर वाला पैनल यूज किया गया है, तो कंटेंट देखते टाइम कलर साफ दिखाई देते हैं एंड ओवरऑल एक्सपीरियंस बहुत अच्छा मिलता है। यूट्यूब में आप 4K HDR video इसमें देख सकते हो। इसके साथ ही नेटफ्लिक्स और अमेजन प्राइम जैसी ऐप में फुल HD तक कंटेंट देख सकते हो, बट HDR का सपोर्ट नहीं है। एक और खास बात, इसमें 144 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट दी गई है और ऐसा नहीं है कि सिर्फ टाइम पास करने के लिए 144 का ऑप्शन दिया गया है, बल्कि इसे सेलेक्ट करते हैं तो ज्यादातर ऐप्स में 144 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट मिलती है। बाकी मैंने फोन को इंडोर आउटडोर सब जगह यूज किया तो डिस्प्ले की विजिबिलिटी अच्छी है और देखने पढ़ने में किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होती है। एक और अच्छी बात, इसमें फ्लिकर प्रिवेंशन का ऑप्शन दिया गया है जो स्क्रीन फ्लिकरिंग को कम करता है। तो इसका फायदा यह है कि लो लाइट में फोन यूज करने पे आंखों में स्ट्रेस कम पड़ती है। बाकी डिस्प्ले के ऊपर गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन मिलता है। बट रियलिटी यही है कि बिना टेम्पर के फोन यूज करते हैं तो स्क्रैच लग ही जाता है, तो आप इसमें एक अच्छा टेम्पर ग्लास जरूर लगवा लेना। लेकिन स्पीकर के मामले में कोई कंजूसी नहीं की गई है और बढ़िया क्वालिटी के ड्यूल स्पीकर दिए गए हैं। स्पीकर की लाउडनेस और डेप्थ आपको पसंद आएगी। इनफैक्ट स्पीकर में डॉल्बी एटमॉस का सर्टिफिकेशन भी है। बस एक कमी है, इसमें हेडफोन जैक का पोर्ट नहीं मिलता है। बट अच्छी बात यह है कि टाइप सी ईयरफोन का सपोर्ट है और म्यूजिक सुनने के लिए बार बार सेटिंग में जाके OTG enable नहीं करना पड़ता है। कनेक्टिविटी की बात करूँ तो मैंने इसमें जियो और एयरटेल दोनों सिम यूज की तो 4G और 5G connectivity अच्छी मिलती है। इनफैक्ट जियो सिम के साथ तो इसमें VoNR call का सपोर्ट भी है, तो आप कॉल पे बात करते टाइम भी 5G internet use कर सकते हो। इसलिए बेस्ट 5G experience के लिए जहां तक हो सके आप इसमें जियो सिम ही यूज करना। कनेक्टिविटी के साथ साथ कॉल क्वालिटी भी बढ़िया मिलती है। ऊपर नीचे दोनों तरफ माइक होने के कारण नॉइस कैंसिलेशन अच्छा मिलता है। इसके अलावा इसमें ब्लूटूथ और वाईफाई के लेटेस्ट वर्जन का सपोर्ट है, साथ में NFC का सपोर्ट भी है। कुल मिला के देखा जाए तो इसमें बेस्ट कनेक्टिविटी ऑप्शन देने की कोशिश की गई है। अब सॉफ्टवेयर पे आते हैं तो इसमें एंड्रॉइड 13 मिलता है और फ्यूचर में इसमें 2 साल तक एंड्रॉइड अपडेट और तीन साल तक सिक्योरिटी अपडेट मिलेंगे। सॉफ्टवेयर यूज करने में स्मूथ है और स्टॉक एंड्रॉइड से मिलता जुलता है। और मोटोरोला की एक बात मुझे हमेशा पसंद आती है, ये अपने फोन में ब्लोटवेयर ऐप्स ना के बराबर देते हैं और मैं तो कहूंगा दूसरे ब्रांड्स को भी इनसे कुछ इंस्पिरेशन लेनी चाहिए। खैर सॉफ्टवेयर में गेस्चर वाले कई यूजफुल फीचर्स दिए गए हैं, जैसे फोन को शेक करके फ्लैश लाइट ऑन कर सकते हैं। इसके साथ ही मोटो कनेक्ट नाम का फीचर मिलता है, जिसमें आप फोन की स्क्रीन को लैपटॉप पे यूज कर सकते हो और फोन के कैमरा को as a web cam use कर सकते हो। इसके अलावा इसमें साइड बार का ऑप्शन है, जिसमें आप ज्यादा काम आने वाली ऐप को रख के सीधा एक्सेस कर सकते हो। एज लाइटिंग का ऑप्शन भी है, जिसमें हम इनकमिंग कॉल और ऐप के नोटिफिकेशन के लिए अलग अलग कलर चूज कर सकते हैं। और डेटा प्राइवेसी के लिए सिक्योर फोल्डर नाम का फीचर है, जिसमें हम सारी ऐप की ड्यूल ऐप बना सकते हैं और अपने प्राइवेट फोटो और डॉक्यूमेंट्स को पासवर्ड लगा के रख सकते हैं। बाकी कॉलिंग के लिए इसमें गूगल डायलर मिलता है और जब कॉलिंग करते हैं तो आगे वाले को अनाउंसमेंट जाता है कि कॉल रिकॉर्डिंग हो रही है, तो इस बात का आप थोड़ा ध्यान रखना। अब मोस्ट इंपोर्टेंट परफॉर्मेंस की बात करें तो इसमें MediaTek Dimensity 7030 processor use किया गया है और RAM type L P D D R four X और स्टोरेज UFS 2.2 मिलता है। डे टू डे यूज वाली ऐप्स जैसे व्हाट्सएप, इंस्टा, फेसबुक यूज करने पे बहुत शानदार परफॉर्मेंस मिलती है और अटकने या हैंग होने वाली कोई दिक्कत नहीं आती है। और इस फोन में मिनिमम एट जीबी रैम मिलती है, तो एक ऐप से दूसरी ऐप में स्विच करने पे कोई लैग नहीं मिलता है। इसके अलावा गेमिंग परफॉर्मेंस भी अच्छी मिलती है। बीजीएमआई जैसे गेम में स्मूथ प्लस एक्सट्रीम की सेटिंग मिलती है, तो आप 60 एफपीएस तक गेमिंग कर सकते हो। ये प्रॉपर गेमिंग फोन तो नहीं है, बट 60 एफपीएस की गेमिंग अच्छी मानी जाएगी। बाकी जायरो सेंसर प्रॉपर काम करता है और बिल्कुल डिले नहीं मिलता है। अब हीटिंग वाले इशू पे बात कर लेते हैं, क्योंकि कई लोगों के मन में इसको लेके डाउट है। तो बात ऐसी है कि इसमें 30 मिनट से ज्यादा गेमिंग करते हैं या कैमरा ज्यादा यूज करते हैं तो फोन गर्म होता है और टेम्परेचर नॉर्मल से थोड़ा ज्यादा रहता है। बट मैंने जितनी बार भी टेम्परेचर चेक किया, मैक्सिमम टेम्परेचर 42 डिग्री तक ही गया है, तो इसको ओवर हीटिंग तो नहीं बोल सकते। लेकिन इस फोन की एक बात सही लगी, इतना पतला फोन है फिर भी इसमें 5000 एमएच की बैटरी दी गई है और मेरे यूजेज के हिसाब से मुझे एक दिन का बैकअप मिल रहा था, तो लगभग पांच से छह घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम मिलता है। इसलिए बैटरी बैकअप ना तो बहुत अच्छा है ना खराब है, दोनों के बीच का है। बैटरी बैकअप डिसेंट है, लेकिन चार्जिंग स्पीड मस्त है। फोन के साथ मिलने वाला 68 वॉट का चार्जर इसको 15 मिनट में हाफ चार्ज और 50 मिनट में फुल चार्ज कर देता है। इसके अलावा आइडल बैटरी ड्रेन की बात करूं तो रात भर में 3 से 4% बैटरी ड्रॉप होती है, जो कि एक्सेप्टेबल लिमिट के अंदर है। अब कैमरा पे आते हैं तो इसमें 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा और 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा मिलता है। बैक कैमरा से खींची हुई कुछ सैंपल फोटो आप देख सकते हो। डायनेमिक रेंज और एक्सपोजर को बहुत अच्छा मैनेज करता है, बस कभी कभी स्किन टोन को रेड कर देता है। बाकी पोर्ट्रेट फोटो में भी एज डिटेक्शन और लाइट कंट्रोल अच्छा मिलता है। हाँ, फोटो में कलर बूस्टेड आते हैं, बट इस टाइप की फोटो मोस्टली लोगों को पसंद आती है। बाकी नाइट टाइम की फोटो क्वालिटी भी ठीक ठाक है। सेल्फी के लिए इसमें 32 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है। सेल्फी कैमरा की फोटो में भी डिटेल अच्छी है, लाइट कंट्रोल भी सही है। रात की खींची हुई फोटोज को भी यूज ले सकते हैं। वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें तो फ्रंट कैमरा से हम 4K 30 FPS पे वीडियो शूट कर सकते हैं। बैक कैमरा में भी 4K 30 FPS का ऑप्शन मिलता है। वीडियो में स्टेबलाइजेशन भी अच्छा है। और अगर आपको पोर्ट्रेट वीडियो शूट करना है तो 720p तक वीडियो बना सकते हो। इसमें बैकग्राउंड ब्लर भी ठीक ठाक मिल जाता है। इसके अलावा कैमरा में स्लो मोशन, टाइम लैप्स और ड्यूल कैप्चर जैसे अच्छे ऑप्शन दिए गए हैं। अब ऐसा नहीं है कि फोन में कोई कमी नहीं है, दो तीन छोटी छोटी कमियां भी है, जैसे इसमें मेमोरी कार्ड लगाने का कोई ऑप्शन नहीं मिलता है। इसके अलावा वाइब्रेशन मोटर एवरेज टाइप की है तो हैप्टिक्स उतने अच्छे नहीं है। अब सारी बातों को समअप कर दें तो कंक्लूजन ये है कि Edge 40 Neo इस सेगमेंट के सबसे फीचर पैक्ड फोन में से एक है। सबसे बड़ी बात है इस प्राइस में आपको IP68 rating मिलती है, तो आप 23,000 में एक बैलेंस फोन ढूंढ रहे हो जिसमें डिस्प्ले, परफॉर्मेंस, कैमरा और सॉफ्टवेयर अच्छा हो तो आप इसकी तरफ जा सकते हो। बाकी आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना ताकि फ्यूचर में ऐसे वीडियो मिलते रहें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care, bye bye.